गुड मॉर्निंग बच्चों। आज का हमारा काम, पाठ हमारा वही चल रहा है, Khilounewala कविता। आज हमने लिया है इसमें प्रश्न उत्तर। पहला प्रश्न है, तुम्हें किसी न किसी बात पर रूठने के मौके तो मिलते ही होंगे। क, अक्सर तुम किस तरह की बातों पर रूठते हो? इसका उत्तर है, मनपसंद का खाना न मिलने पर, पसंद का खिलौना न मिलने पर, टीवी प्रोग्राम, पसंद की ड्रेस तथा फ़ोन न देखने पर मैं रूठता हूँ या रूठती हूँ। ख प्रश्न है, माँ के अलावा घर में और कौन-कौन हैं जो तुम्हें मनाते हैं? इसका उत्तर है, माँ के अलावा घर के सभी सदस्य जैसे दादा, दादी, बड़े भाई बहन, बुआ आदि मुझे मनाते हैं। प्रश्न दो है, हम ऐसे कई त्यौहार मनाते हैं जो बुराई पर अच्छाई की जीत पर बल देते हैं। ऐसे त्योहारों के बारे में और उनसे जुड़ी कहानियों के बारे में पता करो। कक्षा में सुनानी है, अतः कुछ वाक्य याद करो। ये आपका मौखिक कार्य है, यानी ओरल वर्क है। ध्यान से सुनिए, कोई भी ऐसा त्योहार जो आप मनाते हैं और वह त्योहार बुराई पर अच्छाई की जीत पर बल देता है, ऐसे त्योहार से जुड़ी कहानी या उसके बारे में कुछ वाक्य आप याद करेंगे। यह मैं आपसे क्लास में सुनूँगी। ठीक है बच्चों। अगला प्रश्न है, आपने रामलीला या रामायण देखकर श्री राम जी के बारे में जाना समझा होगा। आपको उनकी कौन-कौन सी बातें अच्छी लगी? याद करनी है आपको ये बात। ये भी आपका मौखिक कार्य है, ओरल वर्क है, मैं सुनूँगी क्योंकि अभी आप कुछ नहीं कह सकते। अभी आपने रामायण सीरियल देखा होगा दूरदर्शन पर, उसके अलावा आपने कोई कहानी सुनी होगी, कोई कहानी पढ़ी होगी, ठीक है, जिससे कि आप श्री राम जी के बारे में आपने कुछ जाना होगा, तो आपको उनके बारे में कुछ वाक्य याद करने होंगे। ध्यान रखिए, आज आपके दो क्वेश्चन तो इसमें ओरल हैं, इनको आप बिल्कुल तरीके से आप याद करिए। मुझे विश्वास है कि आपने अब तक कविता याद भी कर ली होगी, लिख भी ली होगी, ठीक है। और अब आपकी हैंडराइटिंग किसी किसी बच्चे की तो थोड़ा-थोड़ा अच्छी पहले से इम्प्रूव दिखाई दे रही है। मुझे आशा है सभी बच्चे अपनी हैंडराइटिंग सुधारेंगे बच्चों, क्योंकि आप पेन का यूज़ कर रहे हैं तो थोड़ा आराम से लिखिए, ठीक है, और साथ-साथ काम को याद करते जाइए। चलिए बच्चों, ठीक है, ओके।